पंजाब दे कोजी क्वेश्चन अपने डिसस कर दें आज और पहला क्वेश्चन अपने को देह देखेड़ा होंद है तो इस जवाब होया धाट इस गुरू हर गुबिन जी इस तो बाद मैराइन इस बिइट इस एक अपना जा रही है महांकोश इस इंसेखलोपीडिया वाद रिटन बाए महांकोश एक महांकोश नाबव और बहुत मशूर फिलोसफर होए ने एक फिलोसफर होए ने और इना ने वहान कोश उदी रचना कीती सी और अगला कोश्चन अपने कुल है डाट इस पंजाबी में इसे नौट लिखें सो केड़ी चीज है जड़ी के आदमी पंजाबी आदमी नहीं पहुंदे जवाब सब्सक्राइब हो गया है डैट इस लॉंग बेसिकली जरानिया वाला एक और मैंट है और एड़ा सिगा आदमी नहीं पहन दे खुवां अधे फादर प्रेसंट आप गदर पार्टी गदर पर्टी ता पावंडर प्रेसेट काँ सी यह आपने जांदे है के 1914 चांट प्रेसिसको देश्ट गदर पार्टी बनाए गयी से की और ओदे फांडर प्रेडेंट जिए ओसी है मिस्टर सौहन सिंग पकना उनने पहले प्रेडेंट से एपाटी जिए उनने पर साथ याना मिलके बनाई सी यूश से देवेच देवेच देश्टि पजाब हैं दोफ पॉपॉलेशन देंस्टी इस लोफ पॉपॉलेशन अलग हों दी है कि हिंदोस्ताँ ओब क्व और तलिस नहीं कॉई नहीं सी कहिंए ऑड़क ही बंदी कमिशन चहें जर्श है नहींने काम सिंगे ऑसी साइरें सी चिंग्ड पर्टीशल दे लाइना खिच्चियां से गिया सो इस अड़ा जवाब होगा सायरल रेड कलिफ जे सी शाओ नाइटीन शिग्स देविच जदो पंजाब हरना दी पार्टेशन होई है उस वे इना ने आपनी रिकमेंडेशन दितने सी जदे वेसे ने होते हैं पंजाब हरना दी सो विच वान दा फाले नेम डाव इंडिया इन फइन फञैंशल के पिट्व पंजाब तो सारे जांदिया होटे दसन जरूरत नहीं है कि जाना एधा जवाब है इन्हों मांचेस्टर पजाब भी इमांचेस्टर फिडिया वी क्या जनता है वूस बाने इस इंक्लूडे इन सब्सक्राइब नहीं तो इस त्रीके ना सब्सक्राइब होने चाहिए पर कबीर जीदी बानी है डिडिके गुरुगरंद साव देवेच शामिल है दो मोस्ट लिट्रेट स्टेट लिट्रेट ता मतलगी जिते सब तो ज्यादा पड़े लिए लोग ने को केड़ा है और हु श्यारपूर होएगा सो एस पर 2011 सेंस बेसिकली किस तरह नहीं के 2011 सेंसस दे मताबक केड़ा जिड़ा है वो स्टेट जिला है वो इस फुट्वी नॉवलिस्ट ग्यान पीठ अवार्ड जैनल पीट लिए पर बेसिकली ज्यान पीठ आवार्ड है और एदा जवाब है आपने स्कॉलर भी सिगे है दिली इंविस्ट्री प्रफेसर भी सिगे बाद विचे है पंजाब च्वी आए और एन ने बहुत सारे किताबा में लिखिया वेड़ वस पंजाब न पैप्सू मुद्य जदो उनीस संताली दे विच हिंदुस्तान अजाद होया तब पंजाब ऑला ल सब्सक्राइब और उस्तों बाद फिर जदों रियॉर्गनाइज़ेशन जदों हुई सारे कंट्री दे विच स्टेट रियॉर्गनाइज़ेशन कमिशन दे मताबक ता उनीसाच पंजादे विच पैप्सूनु पंजाब दे मार्जिकार देता गया सो एदा जवाब क्यों ह आस मेलाउंس मिलांस कुमॉर ढांस बैसीकली चुमॉर दांस पाकिस्तान दे वागे दें में राज़ासिप बहुत बश्अनुछीन और ऑप्शन देविक्टों संदर बाद है संदर बाद है जबाएक हो डांस है जाटिस समी समी भी बहुत मशूर है और दूचर चुमर वीशे लाके बहुत मशूर करते हैं सब्सक्राइब रूरल ओलम्पिक्स पंजाब होने खत्म होई याने दो दिन पहला कि ते हुंदिया नहीं किला राइपर जगराओं देनाल पेंद है जबाएब जवाब कि है किला राइपर इनद टाइप ऑव स्वाइल फाउंड लां ढांद रिवर चैनल लाइक सत्लोज इन पंजाब सब्धों जो दर्याद दर्याद कंडए कड़ी मिटी हुंदी है ठीक है जी दर्याद निर हैं निडेजरीश के वो बेट मिटी हुंदी है ऐखादर भी कहाँ देशा आपको उनुद्ध क्योंकि वो जड़ी के मिटी पाणी जिना रुड़के हुँदी है बहुत उपजाओ भी होंदी है और वह अलाका जिते के दर्यामदा पानी जदो पानी वद जाए आम वड़ जानता है तो उन्हों बेट एरिया भी क्या है जानता है आप पर हो मेरी टाइंस पंजाब फोर्ट प्रेजडेंट रूल प्रेजडेंट रूल प्रेजडेंट रूप पिजाब की दिवार लग जी एए आठ वार लग चुक यहां सो इदा जवाब की होएगा पहला ओप्जिसिंग कोहनुर फोम शाषो जाब एवी थानुक कहानी की अफगानिसान दा बाशाह दासी किसे वेले उस तो एहे हीरा जड़ा सिगा रंजी सिंग ने हासल किता सी मैच दा फालुइंग एहे नाम हेंगे ने दर्यामा दे आज़िदे और पुराने अपने इंशन टाइम दे ना हेंगे अपने जवाब हो गया सो इस तरीके नाल यह अपने जवाब हो गया पॉस्ट एंगलो से वार बिटिन ब्रिटिश इस्टी इंडिय कंपनिया से केड़े टाइम दे चोई सगी एह अठारा सा पंताली देविश्वरू च्याली देविश खत्म होई तो इस पैदी आप्शने द उसके को देखेंगे जी के क्या पाट रही है एंड प्लीज अगेन मैं दुबारा बोर रहा हूँ हमने स्कोर को टैली किया करो कि कितने मांक्स आपके टोटल बन रहे हैं उसी से आपकी प्रोग्रस पता लगेगी अधरवाइस कोई फायदा नहीं होगा ठीक है तो लेट्स देखते हैं कोशन क्या हैं डिसकस करते हैं उनको विट सेक्टर अफ दा इंडिन एकॉनमी है शोन रिमार्केवल एक्स्पैंशन इन लास्ट वांटी यर्स कोशन आपको पूछ रहा है कि पिछले 20 साल में भारत की किस एकनॉमिक सेक्टर ने सबसे जादा ग्रोथ की है ठीक वो कहते हैं डिसगाइज Unemployment का आपके पास क्या मतलब होता है ठीक है तो अंसर क्या है अंसर किया है और पांच लोगों से काम चल सकता है इसे जादा जुरत नहीं है और मैं वहां पे दस लोगों को काम पे लगा दू तो क्या पांच लोगों के काम करने सिक खेत की productivity बढ़ नहीं है ठीक है तो ऐसे cases में हम लोग क्या होते हैं इसको देखते हैं ठीक है जब आपके expenditures ज़्यादा हो जाते हैं आपके revenues कम होते हैं तो आपके फर्स टर्म बन रही है वापके पास क्या बन रहा है फिसकल बैपिसिट लार्ज electrical and electronic appliances used at home came under the category of which are the following goods वो कहते हैं जो अभी आपके electrical items हैं या जो घर में आप electronic appliances टीवी फ्रिज वाशी मशीन इंवर्टर बगारा यूज करते हैं यह कौन सी category में आते हैं तो these are called as white goods, white goods कहा जाता है इनको, ठीक है white goods होते हैं इनक्स, fiscal policy of India is planned, designed and executed by, कि भारत में fiscal policy कौन बनाता ह तो अभी थोड़ दिन पहले ही आई है, तो government of India, fiscal policy का अगर मैं आम भाशा में शब्द का इस्तिमाल कोई तो budget, political language में बात करूँ तो इसके लिए हमारे पास शब्द क्या हो जाता है, annual financial statement, article number 112, next, foreign exchange rate means the rate at which the currency of one country can be traded for, वो कहता है foreign exchange rate है क्या, ठीक है, वो कहता है कि जहाँ एक country की currency किसी और currency पर trade की जा सकती है, the currency of any other country in the foreign exchange market, ठीक है, तो foreign exchange market के अंदर आप इसको क्या कर सकते हो, किसी country के currency को दूसरी country के साथ क्या कर सकते हो, trade कर सकते हो, ठीक है, receipts which lead to a decrease in assets or increase in liabilities of the government falls under which of the falling head of the fiscal policies, वो कहता है, कौन से ऐसे receipts हैं, जहाँ पर आपके assets के decrease होने के chance होते हैं, liabilities के बढ़ने के chance होते हैं, तो यह आपके पास कौन से होती है, capital receipts होती है, ठीक है, capital receipts में देखो, पैसा आता कहां से है, loan से आता है, borrowing से आता है, disinvestment से आता है, dis-saving से आता है, तो ऐसे सारे cases में आपके assets reduce हो रहे हैं, या आपकी liability बढ़ रही है, मैंने loan लिया तो मेरी liability बढ़ गई, ठीक है, मैंने dis-saving की, dis-investment की, तो मेरे assets reduce हो गए, ठीक है, next, consider the following pairs identify which one are the following, which are correctly matched, आपको बताना है कि इतमें से correctly matched आपके पास कौन सा है, तो answer कहा है, three only, principle of separate electorate, यह आपके पास Indian Consulate 1909 है, local representation in the legislative council 1861 में नहीं था, Indian representative or legislative council Charter Act 1853 में नहीं था, ठीक है, चलिए, many times we read a term free market in a newspaper, what does it mean, वो कहाँ था, free market का concept क्या है आपके पास, ठीक है, तो answer है, one and two, it is a market where pricing is driven by the law of supply and demand, जितने supply and demand होगी, उससे आपके prices भी fluctuate करते रहेंगे, in free market, things are available without restraints of the government, अब government यहाँ पे जाधे restrictions नहीं लगाएगी, ठीक है, अगर किसी end पे जाके monopoly भी create हो जाती है, तो doesn't matter, ठीक है, चलिए, last action देखते हैं, जहाँ पे गलती क्या है, in such market goods are free from extraneous influence such as buffer and quotas, तो इससे free नहीं होती है, वो तो आपको buffer and quota तो maintain करना पड़ता है, which of the following is the development expenditure, जहाँ पे आप पैसा development के तौर पे लगा रहे हो, तो answer क्या है, irrigation expenditure, लंबे समय बाद कामाता है, which of the following statement is true about the primary deficit, primary deficit आपके पास क्या है, जहाँ पे आप, there is a difference between the physical deficit and interest payment, जहाँ आ minus करता है, वो आपका primary deficit हो जाता है, which of the following will not contribute to a higher current account deficit, उनमें से कौन सा higher current account deficit में contribute नहीं करता है, तो two, rise in the export of software services, तो software services अगर आपके बढ़ती है, तो आपका income को generate कर रहा है, ठीक है, चलिए, next, consider the following market borrowing, treasury bills, special securities issued by RBI, which of the following of these components are internal debt, internal आपका debt कौन साइज में से, तो तीनों के तीनों आपके internal debt की तौर पर ही देखे जाते है, which finance commission has issued the forest cover as a criterion for horizontal distribution of resources in India, तो आपकी 12th finance commission थी, जहाँ पर ये बात हुई थी, presently 15th finance commission काम कर रही है, हमारी, with reference to Indian economy, consider the following, bank rate, open market operation, public debt and public revenue, which of the following is or are components and components of monetary policy, ठीक है, नमें से कौन से monetary policy के component है, सिरफ one और two है, public debt और public revenue, ये आपके monetary policy का हिस्सा नहीं होते है, ठीक है, what was the charge against the Balghangadar Tilak for which he sentenced to six-year transportation in July 1908, तो sedition for writing his paper in K-Sari, ठीक है, sedition का, देश-दरो का charge रहा आजाता है, the most important poet at the court of Mohamud of Gajni, who wrote Shah Naam and regarded as the immortal homer of the East, which was name is Firdossi, ठीक है, Babar's Autography called as Tujkiye Babari or Babar Nama, which is reckoned among the most enthralling and romantic work in the literature of all-time children in Turkey, तो इसको Turkish Chatgai बोलते हैं, ठीक है, अगर कई बर paper में, option में आजाएं, तो याद रखना है, Turkish Chatgai is a language that has been used, ठीक है, चलिए, next, of the following, who did not revolt against Aurangzeb, तो आपके Shaisthakhan ने revolt देगी गाता, Shaisthakhan बल्कि, और Shiva Ji से बदला देने के लिए गया थे, इनके हत्या कर देगी तिपाद में Shiva Ji द्वारा, तो पेंटिंग्स को लेकर जादा इनको शौक था, जादा जो पेंटिंग का उधार, चलिए, next, देखते हैं, किसमा question, in the historic development, India has decided to establish its premier technology school, IIT और Indian Institute of Technology for the first time in the foreign currency, तो यह कहां पर किया गया है, UAE में सेट अप दिया, next, what is the name of the asteroid that has now got recognition of being the first ever asteroid with three on satellite, तो आपके पास कौन सा है, Electra, जहां पे तीन अपनी सैटलाइट सेस्की, India celebrates National Security Day on March 4, who is the National Security Advisor of India, तो Ajit Kumar Dawal, that is AK Dawal, which country topped the 6th edition of Sustainable Development Report, 2021, तो यह आपके पास है, Finland, यह तॉप किया है, तो यह आपके पास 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 है, UPI 123 पे, RBI has announced that NABFID shall be regulated and supervised as an all India financial institution, तो इसमें I Capital जो है, उसका full form पूचा है, तो इसका मतलब है infrastructure, International Day of Mathematics, जो कि 14th March को बनाया जाता है, यह किस Great Scientist का बर्दे है, तो अंसर क्या है, Albert Einstein, सब्सक्राइब करें तो इंडिया इसमें टॉप पे रहा है तो यह बेंगलोरू पे किया गया थे ताकि महां पे सब्सक्राइब को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करते हैं तो आज मैं आशीश आप अफिस स्वागत करता हूं और हम लोग यह चेक करेंगे कि किस तरीके के आपके पास एक्जाम में रहे थे तो चली क्लास करते हैं सबसे पहला फर्सक्राइब कर सकते हैं चली तो यह रहा सबसे पहले फर्सक्राइब करता हूं तो सबसे पहले आप लोग देखेंगे यह जो लिया गया है यह लिया गया है कोडिंग डिकोडिंग से इसमें क्या लि बिखा है दोज हूए क्रोल का मतलब होता है जैसे क्रोलिंग जैसे आप लोग मुवीज में देखते हैं कॉल्ड फ्लाइंग दोज हूँ लिब इन दा वॉटर इस कॉल स्नेक जोकि पानी में रहते हैं तो स्नेक बॉला जाता है and those who fly in the sky are called hunter अब simply यह पूछा गया है what will be the lizard called be अगर हम बात करता हूँ lizard अगर हम बात को चिपकली की बात यहाँ पर करी गई है lizard जो है उसको क्या बुला जाता है इसके accordingly अगर lizard की बात यहाँ पर करी जाए तो यह पूछा गया है लिजर्ड को आपको क्या बुलेंगे अगर सबसे पहले एक चीज को समझे lizard की बात चरें तो लिजर्ड में जो चिपकली चिपकली जो है वो चलती है चलती नहीं रेंग के चलती है तो अब यहाँ पर साफ तोर पर आपको दिख रहा है कि किसको क्या बुला गया है अगर मैं बात करता हूं कि डारेक्ट आपके पास आंसर क्या है रेंगने वाले को क्या बुला गया है यहां पर जो रेंग के चलता है उनको क्या बुला गया तो आपके पास लिजर्ड जो है वो भी क्या करती है डारेक्ट क्रोल करती है तो answer is C option flying, ठीक है ना, answer is C option flying, ठीक है, hopefully यह बात आप लोगों को यहाँ पर clear हुई होगी, ठीक है ना, चलिए, चलिए, अब next चलते हैं, next question की तरफ, यह रहा अगला question, अगला question जो है, वो आपके पास alphabet series से लिया गया है, इसमें बात करते हैं, A, Z, G, T, M, N, then we have to find the next alphabet, Y and V, अब सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर alphabet की position जो है, वो पता होनी चाहिए, तो direct आप लोग answer निकाल सकते हैं, अगर बात करता हूं, 1, 26, 7, 20, 30, 40, then आपके पास 25 and then 2, अगर मैं guys आप लोगों से यहाँ बात करता हूं, तो एक चीज़ निकल के सामने आरेगी, हर एक letter का opposite sum 27 के बराबर बन रहा है, 1, 26, 27, 7, 20, 27, 13, 14, 27, 25, 2 is equal to 27, आपके पास यहाँ पर है, हाना तो अगर मैं बात करता हूं, तो आप ऐसे भी idea यहाँ पर लगा सकते हैं, अगर k और f की बात करेंजे, k is 11 और f is 6, तो यह 17 बना, r 18 यह 24 है, नहीं बनेगा, t आपके पास 20, s 19 है, तो डारेक्ट एक ही value ऐसे थी, जिसका opposite letter का sum कितने के बराबर बन रहा है, 19 के बराबर बन रहा है, s is 9 और h is 8, ठीक है, 19, s is 19, तो दोनों को अगर add करता हूं, तो कितना बन गया, आपके पास यहाँ बे 27, ठीक है, so that will be your answer, c option is the correct answer, ठीक है, चलिए, next question की तरफ move करते हैं, अगला question यहीं रहाँ आपके पास, अब आपके पास यह जो question है, वो analogy से लिया गया है, intelligence is a list, ठीक है, अगर मैं बात करता हूं, तो आपको यह बताना है, कि same यहाँ पर कौन आएगा, IQ, intelligence, आउट शर शेल, शी शेल, रेवल, पेलिवेनिया, एंज, जनेटरी, पबलिक, अगर मैं बात करता हूं, तो यह आपके पास क्या है, इसका सनॉनिमस है, यह इसका क्या है, अगला question जो है, वो आपके पास, को direction से लिया गया, distance and direction, में इस question में बात करते हैं, I'm facing towards south, South और पे बोला गया, कि मैं south की तरफ face करके खड़ा हूं, अगर मैं south की तरफ face करके खड़ा हूं, मतलब मैं downward face करके यहाँ पे खड़ा हूं, तो उसके बाद उसने क्या बोला, I turn right and walk 20 meter, अगर आप south की तरफ face करके खड़े हैं, मतलब नीचे की तरफ अगर आप देख रहे हैं, इस point पे, तो यहाँ से जैसे ही right आप लोग लेगे, तो इस तरफ आप लोग जाएंगे, और कितरा distance travel करेंगे, 20 meter, देन आगे आपके पास, then I turn right again and walk 10 meter, अगर मैं यहाँ से right लेता हूं, तो वर नोर्थ की तरफ जाओंगा, वो 10 meter, जाओंगा, then I turn left and walk 10 meter, फिर से मैं लेट लिए 10 meter का distance यहाँ पे travel किया, then I turn right and walk 20 meter, अगर मैं यहाँ से right लेता हूं, 20 meter की तरफ उपर की तरफ जाता हूं जाओंगा, then finally, then I turn right again and walk 60 meter, अगर मैं नोर्थ से right लेता हूं, वो 60 meter का distance level करता हूं, मैं कहीं यहाँ में पहुंच जाओंगा, 60 meter, आगे क्या पुछा, in which direction, I am facing, I from the starting point, I am starting point, so this is my starting point, अगर ही मैं starting point है, तो यहाँ से खड़े हो के, मैं जब भी देखूंगा, नोर्थ है, औ यहाँ से खड़े होके, अगर आप लोग देखेंगे, तो नोर्थ एस्ट, आपके पास जो डिरेक्शन आएगा, वो कौन सा आएगा, नोर्थ एस्ट, आपके पास यहाँ पे डिरेक्शन जो है, बिल्कुल सही बनेगा, तो D is your final answer, ठीक है ना, the answer is D option, चली, next question के अगर मैं B is the father of B, मतलब उल्टा लिखा हुए, सारे के सारे L to R लिखे हुए, नहीं है, R to L लिखे हुए है, left to right नहीं है, right to left है, तो अब आपको यहाँ पर पताना है, विच्छों का following gives expression, P is the mother, अब आपको पताना है, P is the mother-in-law of you, पी को क्या बिनाना है, mother-in-law of you, अब आपको पता है, कि P अगर mother-in-law आएगी, तो P का जिंडर एक बात हमें clear हो जाते ही, कि P का जिंडर का एगा, negative, पी का जिंडर का एगा, negative आपके पास आएगा, तो देखे, आपके पास यहाँ पर cutting नहीं हो पाएगी, cutting दो में करने जा सकती है, अगर left to right हमें पता होता, अगर किसी भी value का left to right हमें यहाँ में पता होता, तो हम left वाले को काड़ लेते हैं, ठीक है ना, तो हमें confirm होता कि left से answer आएगा, अब यहाँ पर जो value given है, वो सारी right to left relation, ठीक है ना, तो एक यह करके बना के हम लोग यहाँ पर check करते हैं, तो अब सबसे पहले first equation है, first equation कि में बात करता हूँ, U multiply T, U multiply कि अगर बात करता हूँ, multiply का meaning है, आपके पास, B is the son of A, तो इसका मतलो होगा, T is the son of U, T is the son of U, ठीक है जी, then आगे है आपके पास multiply, multiply का meaning क्या है, यहाँ पर आपके पास brother, तो मतलो S is the brother of T, S is the brother of T, then आगे आपके पास divide है, divide का meaning अगर हम बात करता हूँ, sister, R is the sister of S, R is the sister of S, लेजे यह बन गया, आगे है, minus, minus का meaning आपके पास क्या है, mother, ठीक है, तो Q is the mother of R, Q is the mother of R, and minus आगे P है, तो P is the mother of Q, ठीक है जी, यह आपके पास यहाँ पर यह पूरा का पूर relation बन गया, हमें बताना क्या था, कि P is the mother-in-law of U, अगर बेटा, एक चीह समझे, यह आपस P, S, जो है, brother है, और R, sister है, तो यह आपस में husband, wife ही होंगे, ठीक है, R की mother, अगर क्यों है, तो U क्या होंगे, उसके पापा रहेंगे, अब पूछा तो हमसे यही था, कि P को mother-in-law बनाना है, तो P, जो है, वो U की mother-in-law, बिल्कुल जी, पहले डाइगराम से यह बिल्कुल clear होता है, so answer is A option, so answer is A option, done, चली, next question की मैं बात करता हूँ, यह रहा, next question, इस question में देखते हैं आपके पास, आपके पास two person है, George, is fifth from the left, अब देखें, classic line है आपके पास, जिसमें की George बैठा है, fifth from the left है ना, देखें आपके पास, and Peter is twelfth from the right end, Peter is twelfth from the right end, ठीक है, in a row of children, if Peter shift three places toward George, अगर Peter तीन प्लेस जोर्ज की तरफ जाता है, जैसे की one, two, three, इस तरफ, he become tenth from the left end, he become tenth from the left end, अब आपके पास, Peter जो है, वो कितना हो जाएगा, tenth from the left end, how many children are there in a row, आप से पुछाएगे, इस row में आपके पास, कितने बच्चे होंगे, अगर मैं बात करता हूँ, formula वही लेगए, total is equal to left plus right minus of one, अब बेटा, अगर मैं बात करता हूँ, Peter अगर यहाँ पे 10th पे है, left side से, जो और भी left से है, जो जिसके अदर आ गया, अगर यह 10th है, तो यह 11th और यह आपके पास 12th, और यह आपके पास, मैं इसकी बात करूँ, Peter की left side से कितने आगे, 13, ठीक है, तो एक बंदे की हमें दो बड़ी value मिल गई है, एक बड़ी 12 है, एक बड़ी 13 है left side से 13, right side से 12, minus of 1, तो 12, 13, 25 minus 1 is equal to 24, तो आपके पास total कितना रहेगा, यहाँ पे 24, total कितना रहेगा, आपके पास 24, so answer is D option, so answer is D option, hopefully this is also clear to you, cherry glass, so this is next question, अब इस question की बात करते हैं, यह फिस से आपके पास distance and direction से लिया गया है, if south east become north, आप सबस्ते पहले हैं, यह चेंजिंग डिरेक्शन के बेशन है, तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, पूरे के पूरे direction एक बड़ी ड्रोग करने पड़ेंगे, ताकि आप ल साओधेel इस्त बीकम नौर् अब आपके पास कभिणा बन गया है, अब आपके पास क्या बन गया है वेस्त, अब नौर्थ इस्त क्या बन गयी है वैस्त, तो नौर्थ यहां पर होता है, और इस्त यहा जलता ही जाएगा, बट wealthy the original dec एक लिँटे तो साउठ यहाँ पर है तो आपके पास आएगा सौ आपके पास ए संसाओ ऐस्साएगारिस वो साउठ एस्टन साइड डिशीरा इस्फाइल आंग से बॉस्ट की चे guessed अगले question की बात करता हूं यह question जो है वो आपके पास से लिया गया है अगर मैं यहां बात करता हूं तो सबसे पहले first conclusion की बात करते हैं अगला क्या है और डाइमेंड और यहां बहुत बहुत नहीं है नो डाइमेंड पूरे के पूरे डाइमेंड जो है नहीं गया है तो अगर मैं बात करता हूं सारे के सारे conclusion यहां पर फॉल्स आएंगे तो पहले तो आइदर केस बनना चाहिए था पर यहां पर आइदर गिवन नहीं है तो वीकिन डारेक्ट्ली से ना कि आपके पास नन फॉलो कोई भी आप फॉलो नहीं कर रहा है डारेक्ट अंसर आजाए चरिए तो अगला वेक्षिन जो है यह आपके पास अगर मैं बात करता हूं यह question जो है course of action से लिया गया है यहां पर दिखें course of action हमने लिखा हुआ है यहां में मार्क में कर देता हूं highlight course of action अब इस question के मैं बात करता हूं statement क्या है the librarian finds some cases in which the page of the certain book issued from the library are torn torn का मतलब होता है फारणा फटे हुए उसने पाए है page ठीक है अगर मात करता हूं the librarian should keep a record of books issued by each student and if the pages are found torn stick measures should be taken against the children who had been issued that book अगर कोई अपरादी पाया जाता तो इसके खिलाफ हमें action दो लेना चाहिए पहला तो बिल्कुँ सही है दनगला क्या है some funds should be collected from the children collectively to renovate the library पीटा इसकी तो बात ही नहीं हुई है तो second तो यहां बें कोई लेके ही नहीं आ रहा है यहां पर देखिए exception की बात हुई है यहां पर साफकोर पर लिखा भी हुआ है that is your statement यह है आपके पास statement है पर यहां पर क्या है आपकी exception 1 और exception 2 अगर बात करता हूं सबसे पहले क्या है the program will start at 6 p.m. but you can come there up to 7 p.m. or so and still there is no problem अगर आपके पास एक function है जहां छे बजे साथ होगा बोला जा रहा है तब भी कोई दिक्कत नहीं है अजप्शन क्या है the program will continue even after 7 p.m. इसी भी तो बोला जा रहा था उनको भालूम है 6 बजे start होगा 7 बजे भी अगर आप आते हैं तो आप आ सकते क्यों कि उनको पता है कि program जो 7 बजे के बाद भी चलेगा ठीक है तो तब यह तो ऐसा बोला जा रहा है next question के अगर बात करता हूं अगले question में देखते हैं there are five letter a b c d e आपके पास पांच alphabet है e तक आगे है d is greater than a d जो है बड़ा है किस से a c ठीक है and b is greater than c b जो है बड़ा है किस से c से but but जो है वो बेटा किस को represent करता है a को represent करता है sorry b को represent करता है b is smaller than a b is smaller than a b एगर चोटा तो c b आउब बेस आपके पास चोटा आएगा a is greater than e a जो है बड़ा है किस से e से तो e यहां पे भी यहां पे भी यहां पे भी यहां पे भी आपके पास और यहां पे भी ठीक है दनागे क्या है, but less than D, ठीक है, but less than T, E is, A is greater than, हाँ, तो यह बात बन गई है, देखिए, A is greater than E, A जो है, बड़ा है E से, but A जो है, छोटा है D से, हाँ, यह बन गया है, दनागे आपके पास है, E is greater than C, E जो है, वो बड़ा है, greater है, तो इसका मतलब क्या रहा, अगर E greater है, तो आप लोग इस चीज को समझें, कि यहाँ से, E जो है, इसा बोला है, E is greater, E is greater, E is greater than C, E बड़ा है C से, लो तो, आपके पास इसे मिटा दो, पहले तो, ठीक है, इतना मिटा लिया, but less than B, but B से चोटा है, तो एक बात और भी क्लियर होगी, कि E आपके पास C यहाँ पर एक अन सिदा पूछा है, which letter will be in the middle, अगर में बात करता हूँ, एक, दो, तीन, चार, पांच बंदे आ गए है, middle में कोन बना है, C option, मतलब B आपके पास बना जो है, वो middle में यहाँ पर बना है, that is your answer, correct answer, डना जी, चल, यह रहा next question, अगला question, जो है, find the missing number से है, आपके पास यहाँ प में find out करना है, अगर बात करता हूँ, देखते हैं, यहाँ पर कैसे यह logic लगाया गया है, तो सबसे पहले अगर में देखता हूँ, यहाँ पर one, इस पर पकड़ते हैं, one, जो है, one का cube कर दिया, तो one आ गया, आप ऐसे लिख सकते हैं, इसको, one का cube, आपके पास यहाँ पर हमने क्या, one, तो one का cube कितना होता है, तो one, थिक है, आगे आप लुग देखते ह breakthrough है, यहाँ पर हमने क्या किया, 64, जो है आपके पास कितने का cube होता है, eight का, चार का, सोरी, 4 का cube करते हैं, तो यहां पे 4, आगे अगर मैं बात करता हूँ, 27, 27 कितने का cube होता है, 3 का, ठीक है, आगे है 8, अगर 8 की मैं बात करता हूँ, ठीक है, अगर मैं 8 की बात करता हूँ, तो 8 कितने का cube होता है, 2 का, ठीक है, तो अब यहां पे 2 आ जाएगा, तो इन सभी को अगर ready क रापके परते हैं तो आपके पास दो एक प्लस चार पांच, पांच प्लस तीन , आठ अठ हट और जो संट्र pink आपके पास पूर्म हो गया, यहां पे भी सेम is 3 ती जो है कितने का क्यूब होता है तीन का, ठीक है जो सुसुरा जो है छे का यह यह 5 का cube होता है और यह कितने का cube होता है 4 आप डिरेक्टी अड गर सकते हैं आप लोग यहां पर डिरेक्टी एड कर सकते हैं यहां सब क्या हैं आपके पास cubes यहां पर गिवन है और क्यूब को आगर आपके पास यहां पे क्यूब का विशन लिया गया है क्यूब इसके कि सारे साइड में क्या किया गया है इट इस देन कट इंटू 64 स्मोल क्यूब इसे 64 क्यूब में काटा गया चोटे चॉंसर हिस्सों में से काटा गया है 64 हिस्सों में से डिवाइड किया गया है ठीक है ना कि अब कि अब कि अब कि कि 64 आपके पास पीसिज में काटा गया है दस्मोलर क्यूब आपके पास यहां में पूछा गया है तो डिरेक्ट ली आप लोग यहां पर फॉर्मुल्दा लगाते हैं एंड माइन कितनी आगी आपके पास चार अगर मैं यहां पर फॉर माइनस टू करता हूं तो आपके पास आता है तू और टू इंटू करता हूं तो 24 सो करता हूं अगला क्या पास क्या है विच और फॉर्लविं स्टेटमें इस कॉरेक्ट आपको यह पूताने के इनमें से कौन से करेक्ट है इफ इन अमन्त ओ थर्टीवन देस किसी मन्त में इकत्यस दिन है थर्ड देफॉल आन फिफ्टींथ देन देन देल लास्ट देव बान तुड़े इस टूजडे देन दा डे आफ्टर टू मन्थ बिल भी संडे नहीं यह भी नहीं होगा आप लोग करके देख सकते हैं तो यह जो प्रिशन है वो डेटा सफिसेंसी से लिया गया है डारेक्ट आप लोग यहां पर आंसर कर सकते हैं कि यहां पर ना तुन पहला होग ना ही दूसरा होगा डारेक्ट टांसर आजाएगा नीदर वन और टू ठीक है चलिए अगले विशन जो है आपके पास यहां फिफ्टींथ है सेलेक्ट आपको करना है कि थर्ड आपके पास क्या रहेगा तो पी इए एन अगर बात करता हूं पी इए एन आपके पास इसका क कि इए और अई टी ठीक है तो इसके नंबरिंग डाते हो निकालना किसका है का का सी ए पी निकालना फूर ऑब यहां पे बात करता हूं 14 से 20 पे गए प्लस और 6 हुआ ठीक है आगे में बात करता हूँ यहां पे 3 यहां पे 1 यहां पे 16 तो दिखो अगर मैं 16 से 18 पे आता हूं प्लस 2 तो प्लस 2 करता हूं तो simple यहां में प्लस 2 करने पढ़ेंगा 3 पे 2 कि कितना आगे 5 आगे प्लस 4 हुआ है एक में 4 एड़ पांच ठीक है 16 में 6 हुआ है 16 चार बीस प्लस दो बाइस लीजिए बाइस पांच पे फिस से इफिसे आपके पास सब्सक्राइब यहां पे इसको निकाल चकते हैं यहां तक सारे के सारे आपको प्रेशन जो है समझ में आए होंगे चलिए जुड़ने के लिए बहुत- और आग की सेशन में हम डिसकस करने वाले हैं आपके वीकली मोग टेस्ट के कोई के पार्ट का सुलूशन स्टार्ट करते हैं फिस्ट कोशन के साथ दीकर फर्स्ट कोशन क्या कहा रहा है एक ट्रेन ट्रावलिंग एट 72 किलो मेटर पर आर प्रोस अनदर ट्रेन हैं गाफ in 15 seconds और यह दोनों एक दूसरे को पोजेट रेक्षिन में क्रोज करते हैं और पोजेट रेक्षिन में स्पीड क्या होती है अगर हम बात करें दोनों की स्पीड एड़ हो जाएगी 72 km पर आर प्लस 63 km पर आर तो अगर मैं दोनों को एड़ करूँ तो speed क्या होगी मेरी 135 km पर आर इंटू 5 by 18 इंटू 5 by 18 और इसको कितने time में cross किया है 15 second में cross किया है ठीक है अब अगर हम इसको यहां से solve करते हैं देखो सबसे पहले अगर मैं इसको 3 से divide करूँ तो यह 6 पे divide करेगा ठीक है और यह इसको 5 पे divide करेगा ठीक है 3 से divide करेंगे तो यह 2 पे divide करेगा और इसको यह पहले 4 पे और फिर 5 पे divide करेगा और यह इसको 15 पे divide करेगा तो x की value क्या आगई हमारे पास 25 इंटू 15 मतलब 375 divided by 2 meter ठीक है x की value आगई 375 divided by 2 meter अब अगर X की वैलू ये है तो 2X की वैलू क्या हो जाएगी? 375 मीटर हो जाएगी मतलब जो fast train है उसकी length कितनी है 375 और जो smaller train है जो slower train है उसकी कितनी है 375 divided by 2 का half है उसके बाद उसने क्या बलब the faster train मतलब पहले वारी train पास एक railway platform तो 375 प्लस X platform की length हमारे पास देर ने रखी कितने time में 50 second में तो 72 into 5 by 18 into 50 ठीक है अगर इसको solve करें तो इसको ये पूरा-पूरा किस पर divide कर रहा है 4 पर divide कर रहा है तो 375 प्लस X ये कितना हो जाएगा 1000 हो जाएगा तो X की value आपके पास कितनी आ गई X की value आपके पास 625, 625 उसने पूछा क्या था find the length of smaller train is what percent of the length of the platform मतलब वो हम से पूछ रहा है कि जो ये 375 divide by 2 है ये बताओ इस 625 का कितनी percent है अगर मैं देखो सबसे पहले इसको 25 से divide करूँ इसको 4 पर divide करेगा ये इसको 2 पर divide करेगा और ये इसको 15 पर divide करता है 15 into 2 30 option D इस question का right answer होगा थोड़ी सी calculation थी इस question में चले उसके बाद बढ़ते है next question की तरफ next question में क्या करें A alone can do a piece of work in 6 days कि A किसी काम को 6 दिन में complete करता है and B in 8 days A and B undertake to do it for 3200 rupees with the help of C they complete the whole work in 3 days how much is to be paid to C A करता है 6 दिन में B करता है 8 दिन में और A plus B plus C ये करते हैं 3 दिन में LCM लो LCM कितना 14 A के efficiency 4 B के efficiency 3 और 3 के efficiency कितनी होगी 8 होगी तो 4, 3 और 1 अगर मैं A, B और C के efficiency का ratio की बात करूँ तो C के efficiency कितनी आ रही है 1 तो total कितना होगी 8 तो 3200 को अगर मैं 8 से divide करूँ तो 1 unit की value क्या रही है 400 आ रही है और C को 1 unit ही मिला था तो 400 इस question का right answer होगा उसके बाद बढ़ते है next question की तरफ, next question में क्या कह रहे है सुमित हाइड a traveling car for a tour if the car is rented for 8 hours or less the charge is 100 rupees per hour और 8 rupees per kilometer which average is more वो क्या कह रहे है अगर उसने 8 गंटे या 8 गंटों से कम के लिए अगर उसने cap book की है ठीक है तो उसको या तो 100 रुपे परती घंटा देना पड़ेगा या फिर 8 रुपे परती किलोमेटर के साब से जो भी जादा बनेगा ठीक है अगर उसने हम बात करें के 800 रुपे दिये हैं और 8 गंटे के हिसाब से ठीक है तो हम कह सकते हैं कि उसने कितना डिस्टेंस कवर किया होगा ठीक है अगर उसने पहले वाले केस में इसको डिवाइड पर हंडड करेंगे उल्टा कर लिया हमने अगर उसने 800 रुपे दिये और वो 100 रुपे ए गंटे के साब से दे रहा था ठीक है क्योंकि हमें टाइम निकालना है ना तो हम कह सकते हैं कि उसने कितने गंटे कार यूज की होगी उसने 8 गंटे कार यूज की होगी ठीक है और उसने किलोमेटर कितने चले थे 120 किलोमेटर चले थे अर जब वो 8 गंटे कार यूज कर रहा था तो उसके rate क्या था MARY एट रुपीस पर किलोमेटर मतलब यह तो अगर वो 8 गंटे के लिए कार यूज करता तो 960 रुपे ज़ादा बनते थे जो भी उसने किया ने उसने यही बोला था ना कि 8 hours more than the charge is 80 rupees per hour और 6 hours per kilometer तो कितना 720 देखो ज्यादा तो यही बना था ना 800 रुपे तो 10 hours के लिए उसने कार्योज के थी 10 hours के लिए उसने कार्योज की थी ठीक है next question next question में क्या कह रहे है a milk vendor has two cans of milk the first contains milk and water अगर 25% milk है तो 75% क्या होगा वोटर होगा तो milk और वोटर का ratio क्या है 3 ratio 1 है second में 50% है मतलब 1 ratio 1 होगा second में कितना होगा 1 ratio 1 होगा और final में ratio क्या है 3 ratio 5 water to milk है मतलब milk और water का ratio करोगा तो 5 ratio 3 अगर मैं milk की बात करूँ तो 3 by 4 1 by 2 और 5 by 8 ठीक है LCM अगर मैं ले लूँ इसका 8 गाएगा सबको क्या करो 8 से multiply कर दो सबको 8 से multiply कर दो 8 से 8 cancel allegation लगा तो यह कितना बनेगा 4 5 में से 4 गया एक 6 में से 5 गया एक मतलब 1 ratio 1 उसने आगे क्या बोला था कि total अगर वो 12 लेता है तो मतलब 1 ratio 1 में दोनों quantities क्या होंगी बराबर होंगी तो दोनों से क्या करेगा 6 6 लेटर लेने वाला है option भी आपका इस question का right answer होगा ठीक है चलिए next question a man complete a journey by car if he cover 30% of the distance at the speed of 20 and 60 at the speed of 40 and the remaining at 10 km देखो 30 अगर मैं कहूँ के total distance 100 का average speed निकाल ली है तो average speed क्या होती है average speed का formula क्या था आपका total distance divided by total time तो total distance 100 हो गया तो 30% मतलब 30 km divided by 20 प्लस उसके बाद 60 divided by 40 और remaining 10 divided by 10 तो देखो यह तो 100 बन गया आपका यह 1.5 यह भी 1.5 और यह कितना 1 तो 3 प्लस 1 4 तो 100 by 4 मतलब 25 इस question का आपका right answer होगा option a इस question का आपका right answer होगा चलिए उसके बाद next question out of 12 person 11 person spends 2,000 monthly each the 12th person spends 110 more than the spend more than average spending of 12 person देखो अगर बारवा परसन मालो एक्स रुपे खर्च करता है और इन 11 person ने total कितना खर्च किया था इन्होंने total 22,000 रुपे खर्च किये थे ठीक है तो मैं कह सकता हूं कि उनका 12 लोगों का total खर्च कितना होगा एक्स बस 22,000 होगा और अगर मैं इसका average calculate करता हूं तो divide by 12 करना पड़ेगा ठीक है और अब इस person का जो पैसा था न वो उसने क्या बोला था 110 रुपीज more than his average कि average से 110 रुपीज जादा था ठीक है अगर आप दोनों को equal करना चाहते हो तो या तो यहां से minus 110 कर लो या इधर आगे plus इसको 110 कर लो ठीक है अगर इसको solve करते हैं क्रोस multiply करें इसको ठीक है कितना हो जाएगा यह अगर मैं इसको cross multiply करता हूं तो x plus 22,000 is equal to 12x minus इसको multiply करेंगे तो 0 उसके बाद 11 से multiply करना है 2,3,1 ठीक है तो यहां से इधर 11x की value आ जाएगी तेरा सो बीस रुपे अगर मैं 2000 में से तेरा सो माइनस करता हूं 700 और यह आ जाएगा मेरा 680 680 रुपे ठीक है अब 11 से divide करें इसको ठीक है 11x से उसने पूछा था हम से how much money did the 12% spent ठीक है इधर आकर plus होगा न इधर आकर यह plus होगा माइनस नहीं होगा plus होगा हमें इधर आकर plus करना है तो यह कितना हो जाएगा 2,3,3,2,0 ठीक है तो अब 11 से इसको divide करते हैं पहले तो 2 पे divide करेगा फिर 1 पे करेगा फिर 2 पे करेगा 0 तो option भी इस question का right answer होगा option B 2,1,2,0 चले उसके बाद next question क्या करा in an election contested by two parties A and B party A score 25% of the total votes more than party B देखो 25% की मैं fraction value की बात करूँ तो fraction value कितनी है इनकी 1 by 4 ठीक है तो मतलब दोनों parties में A plus B में total vote कितनी होगे 4 अगर मैं इसको 40 और 10 कर लो calculation को असान बनाने के लिए ठीक है अब उसने क्या बोला था in an election contested by two parties A and B party A score 25% of the total votes more than B कि इन दोनों के बीच का जो difference है इन दोनों के बीच का जो difference है वो आपका कितना बन रहा है A minus B के बीच का difference कितना बन रहा है 10 बन रहा है क्योंकि अब solve करेंगे तो देखो ये cancel हो जाएगा 50 तो A की value क्या आ जाएगी आपके पास 25 आ जाएगा ठीक है और B की value क्या आ जाएगी 15 आ जाएगी A की value 25 और B की value क्या आ जाएगी 50 इफ the party B get 15,000 vote how much votes that did party be lost in the election देखो अगर 15,000 के लिए मतलब मुझको इससे 1000 करना पड़ेगा multiply और ये 10 का difference था तो 10,000 इस question का answer आ जाएगा ठीक है 10,000 इस question का answer आ जाएगा next question A toy is sold for 336 rupees if the percentage of profit is equal to the cost price ठीक है ऐसे question में क्या करो हमेशा option option से help लो ये दो option मुझे ठीक लग नहीं रहे क्योंकि दोनों fraction कुछ numbers यह ऐसे हैं 120 और 140 पर सबसे पहले try करो अगर मैं कहता हूं के 140 है तो उसने बोला है कि 140 के ओपर 140 परसेंट का ही profit हुआ तो SP यह आना चाहिए तो 196 140 प्लस 196 तेक है बन गया तो option भी इस question का right अंस अधा ऐसे question में हमेशा option से help लेनी चाहिए हमें अगर हम चाहते हैं कि question जल्दी से जल्दी solve हो जाए क्या कर रहा है इने business P and R invest amount in the ratio 2 ratio 1 P और R ने किस ratio में लगाया इसने 2 और 1 के ratio में लगाया whereas the ratio between amount P and Q P and Q is 3 ratio 2 और P और Q में ratio क्या है 3 ratio 2 ऊपर वालों को करो 3 से multiply नीचे वालों को करो 2 से multiply तो यह क्या हो जाएगा 6 ratio 3 ratio 4 total 13 बना और यह किसके equal है 2 2 3 6 के equal है 2 2 3 6 इसको divide करेंगे तो पहले 1 पे करेगा ठीक है कितना 22 में से अगर 13 आगा कितना बचेगा 9 93 साथ और फिर करेगा 2 पे करेगा तेरो साथ एक्यानवे और फिर दो पे करेगा तो वन यूनिट की value क्या आगे 172 आगे और क्यों का हमें calculate करना है और क्यों का कितना है 4 है 8 8 और 6 तो option B इस question का आपका right answer होगा option B ठीक है क्या अगर Ashwin invested an amount of 9,000 in fixed deposit scheme for 2 years at compound interest rate 6% per annum how much amount will Ashwin A get at the maturity of the fixed deposit अगर 6% two years के लिए लगा है तो यह कितना होगा 12.36% होगा ठीक है जो CI का percentage होगा वो कितना होगा अब principle तो मेरे पास 9,000 है इसका मैं 10% लेता हूँ तो 900 होगा ठीक है अगर मैं 1% लेता हूँ तो कितना होगा 90 और 2% कितना हो जाएगा 180 हो जाएगा अगर मैं यहीं तक एड़ करूं ठीक है तेन थाउजन एट्टी तो मतलब यह तो ग्यारा हजार तो मेरा अंसर होई नहीं सकता क्योंकि मुझे पॉइंट्री सिक्स कैलकुलेट करना है लगबग फोटी अगर मैं इसका फॉइंट हाफ भी लेता हूं तो 245 बनेगा तो यह अंसर भी नहीं हो सकता तो एक ही ऑप्शन बचा ऐसे कोशनों में ऑप्शन के हल्प लोग पूरा मत कैलकुलेट किया करो क्योंकि पूरा कैलकुलेट करने में अपने को टाइम लगता है और फिर बाखी कोशनों के लिए टाइम बचता नहीं हमारे पास क्या यह भी 96% हो गया चेंसल कर दो 25 से डिवाइड करो इसको यह फॉर पे करेगा और 25% का आपको मतलब बता रहा थैं के 100 भाई 4 होता है ठीक है अब 4 से इसको डिवाइड करोगे तो यह भी 24 और इसको डिवाइड करोगे तो यह भी 24 ट्वेड़ का स्केयर क्या होता फाइव 76 और पीछे 2-0 लग जाएंगी 100 वाली तो option ए इस portion का right answer आ जाएगा चले 2 pipes A and B can fill a tank in 37 and half मतलब 75 by 2 and 45 अब मुझे 75 और 45 का LCM लेना है तो 225 होगा तो यह 3 पे काटेगा तो A के efficiency 6 हो जाएगी और B के efficiency क्या होगी 5 होगी A के efficiency 6 और B के efficiency 5 both pipes are open the customer will be filled in just half है ना आदे घंटे में बढ़ गया मतलब 30 मिनिट में देखो अगर 30 मिनिट में बढ़ा है तो इसने तो पूरा time काम किया तो exhaust सी तो इस नहीं बढ़ा है LCM कितना था 225 बचा कितना 45 तो 45 divided by 5 कितने पर डिवाइड कर रहे है 9 पर डिवाइड कर रहे है तो 9 मिनिट के बाद pipe B को बंद कर दिया गया था इतने चोड़े-चोड़े कोशन है इतना ही time आप लोगों को भी लगना चाहिए statement को समझनी कोशिश को रच्टे मत लगाओ ठीक है क्या कर रहे हैं container contains 40 liter of milk from this container 4 liter of milk यह कोशन इतनी बार आचुका है ना अलग-लग books में हर जग एक कोशन है तो option D is cancer है कैसे उसने 4 निकाला 40 में से कितना निकाल लिया 1 by 10 निकाल लिया अगर 40 में से 1 by 10 निकाल लिया तो बचा कितना बचा कितना 9 by 10 into 9 by 10 into 9 by 10 क्योंकि उसने इतीन बार process किया ता 0 से 0 के इंसे 4 into 9 का cube 729 divided by 100 739 को अगर आप 4 से multiply करोगे तो कितना होते 749 चार अठाइस सो 39 को 4 से उना गरो कितना होते 116 होता है ठीक है 316 और divide by 100 करोगे तो 29.16 इस question का right answer होगा चले next question A starts from place A to go to place Q at the same time B starts from Q to P if after meeting each other A and B took 4 hours and 9 hours more respectively to reach their destination then ratio of their speed तो ऐसे case में इनकी जो speed का ratio होता है वो किसके equal होता है under root of time taken by second divided by time taken by first तो 9 by 4 और इसको under root solve करेंगे तो 3 ratio 2 कितना 3 ratio 2 option A आपका answer होगा Sita deposit 5000 at 10% simple interest for 2 years how much more money will Sita have in her account at the end of 2 years if it compounded semi-annually अगर यहां से सिंपल इंटरस्ट पर लगाएगी तो 20% इंटरस्ट मिलेगा बट semi-annually में करेगी तो 5% लग रहा है चार साल के लिए तो मतलब 20% तो मिली रहा है खीक है और लगबग 25 divided by 100 into 6 तो 1.50% और यह परसेंटे समेशा approximate में की जाती है कि 1.5% उसको जादा मिलेगा इसका अगर मैं 1% बात करूँ तो 50 उसका आधा करूँ तो 25 मतलब लगबग 75 के आसपास जो है उसको जादा मिलेगा तो option C इस question का right answer होगा चलिए यह last question था I hope यह सभी question clear होंगे आप लोगों को अगर कोई भी doubt होता है तो आप comment box में बता सकते हैं तो मिलते हैं next session में तब तक लिए take care thank you so much Hello everybody welcome to this session by Gyanam I am Piyush Sardana your buddy English language teacher Let us see what we have in store over here guys इसमें आपको substitute करना है जो आपको लगता है correct option है right So we have something over here it is the time the six year old learnt हो जाएगा यह वो time है जब उसने सीखा था that is past indefinite One of their freighters the Neptune will be leaving in two weeks दो weeks में जा रहा होगा will be leaving They probably would have caught up the truck by now Probably है ना तो probably का मतलब must तो नहीं आएगा Channel की जरुदित नहीं है जो लिखा है वो सही लिखा है शायद अब तक तो truck पकड़ लिया होगा Since 1986 earthquakes है ना there have been Have been क्यों लगा रहे है क्योंकि since 4 दिया होता है तो आपको perfect continuous का helping work चाहिए Forward ये idioms है They have decided to go hand in hand in this business Hand in hand का मतलब होता है They have to move in unison इकठे चलेंगे united होकर Quantities of character are at a discount in this material world अब यहाँ पर क्या रहा है कि at a discount मतलब इतनी demand में नहीं है It is not valued more Opposite बताना है आपको relentless का Relentless का मतलब क्या होता है जैसे मोलते हैं कि ये तो relent है मेरे लिए दूर जा रहा है तो relentless का opposite क्या हो जाएगा Yielding Forbearance का opposite बताना है That is intolerance Adjective adverb My cousin helped me paint the walls He has done Option Done it very इसमें space आएगा Nicely Mum always dresses beautifully I like my sister's attitude of keeping one's chin up मतलब कि आप हर situation में चाहे difficult हो चाहे easy हो joyful रहें Correct sentence निकालना चारो में से Walk carefully lest you may have a fall Walk carefully lest you should have a fall ये हो जाएगा lest के साथ Should His overconfidence has brought about his ruin उसकी वज़े से ऐसा हुआ है ये लेकर आया है Wizard of following is a plural of the word Sheep Sheep का plural Sheep ही रह जाता है A lot अभी यहां पे error निकालना है A lot of people in my country Prefers tea to coffee अभी यहां हो जाएगा prefer Yeah, thanks for watching I hope you enjoyed Stay tuned क्या आप लोगों के पास question थे उनको एक एक करके हम लोग यहां पे discuss करेंगे चली तो सबसे पहले first question देखते है The computer monitor is which type of device आप देखिए बड़ा simple सा question है आपके पास पूछा गया है कि computer का जो monitor होता है वो कौन से type का device आपके पास है Input device, Output device इस या फिर processing या फिर software देखो सबसे पहले बात करता हूँ तो software तो यह कभी बनेगा ही नहीं आपको पता है ठीक है process यह कभी करता ही नहीं है input हम लोग यहां पे देते नहीं है जो यहां आपे निकल के आती है monitor में that is your output आपके पास यहां पे निकल के आती है करता हूँ तो यहां बें इसका मतलब क्या हुआ देको बड़ी simple सी बात है binary code choice की बात करी गई है binary choice का मतलब है आपके पास 0 और 1 अगर हम बात करता हूँ 0 और 1 की आपके पास ठीक है आपको यह बात याद रखनी है कि जब भी computer का code लिखा जाता है वो कैसे लिखा जाता है 0 और 1 के format में लिखा जाता है तो option है 1, 2, 3 या फिर इडिपेंड अपोन दा amount of memory of the computer यह तो answer का भी बनेगा निए तो जो आपके पास होता है binary code वो दो language में लिखा जाता है जीरो या फिर बन की ठीक है ना तो answer is 2 answer is 2 यहां पर बनेगा hopefully भी बात आपको clear है चलिए next question की तरफ चलते हैं the smallest of the information computer can understand and process is known smallest unit पूछा गया आपके पास digit है कि यह कि लो बाइट है बाइट है या फिर बाइट आता है अप्टो सो नहीं पूरा पूरा चलता है तो answer यहां पर क्या बनेगा bit is the smallest unit यहां पर बन जाएगा done चलिए next question यहां बात करता हूं रैम अब रैम के बात करता हूं तो यह यहां पर क्या है बोलटाइल यहां पर क्या है बोलटाइल आपके पास वर्ड जो है आएगा आंसर इस ए उप्शन नेक्स विश्चिन के बात करता हूं विच इस नौट एंड आइटम ऑफ हार्डवेर इन में से कौन सी आइटम जो है हार्डवेर की नहीं है अब आप यह कीबोर्ड मोनिटर या फिर माउस अगर मैं बात करता माउस आप लोग चलाते हैं तो हाडवेर की एंटिटी है भाईया मोनिटर भी आप चलाते हैं यह भी हाडवेर की एंटिटी है कीबोर्ड दो भी आप टच करते हैं अब हाडवेर का मतलब था जिसे टच किया जा सकता ह है तो अब आपके पास एक MP3 जो होते हैं किया बनेगा यह उप्शन बनेगा क्यों क्योंकि आप इससे टच नहीं कर सकते यह वह उप्शन MP3 क्या है आपके पास hardware नहीं है तो आपको प्रोसेस और फ्रिपेरिग डिस्क फोर दा यूज ओ इसकोल्ड ठीक है जो आपके पास है डिस्किट का फोर यूज करने के लिए असेंबलर ट्रांसलेटिंग पासिंग या फिर फॉर्मेटिंग अब डिस्क के बात करता हूं आप लोग इसको इस तरीके से आपने बच्पन में कभी पढ़ा को इसको का जो कि आप लोग्यां पर भोलते हैं असेंबलिंग ट्रांसलेटिंग और पारसिब्स वीचिता नहीं होता है क towards सलाने करना चांब तो एक ह성 पिन्सक्राइब नहीं करके आप उसका रिविश्न के बात करता हूं अब रिउ स्क्राइब सेट इस्ट on एक आपको साफ तोर पर एक बात पिर है कि यहां पर जो वर्ड उसके जाता है वह क्या एक स्थेमिटिक ढंग से किसी वी चीज का स्लूइशन निकालना उसको क्या बला जाता है यहां बहुत है तो आंसर किया बनेगा एन ठीक है चलिए नेक्स विशन देखते हैं अगला कुशन क्या है आपके पास अगला कुशन यह रहा अप प्रोग्राम डैट अनेबल यू तो परफॉर्म कैलकुलेशन इंबॉल्विंग रोज और कॉलम ऑफ नंबर इसको साथ और फिर रोज और जब भी कॉलम की बात आपके पास आ जाती है तो एक बात याद रखेगा स्प्रेडशीट ठीक है स्प्रेडशीट के अगर बात यहां पर आ जाते हैं क्योंकि जब भी आपके पास यह able to do क्रेख तो रोज और कोलम कहां पर होते हैं मैं सेक्सल में आपके पास यहां पर होते हैं यहां आपके आप देखा होगा इस तरीके से रोज कोलम आपके बने हुए आप эпिक है ना तो आपके सप्रेडशीट जो है कि आपका अज़िए कघ्षर नशर बनेगा तो कि रोज is related to file as a statement is related to record जो होता है वो किसके अंदर आता है फाइल के अंदर आता है तो statement जो है वो किसे relate करती है procedure से file से program से या पर data से अगर मैं बात करता हूं तो यह बड़ा simple सा question है answer साफ तोर पर आपको दिख रहा है कि program से आपके पास क्या बनते है statement से क्या बनते है program आपके पास यहां पर होते हैं ठीक है तो डारेक्ट आंसर यहां पर था चलिए next question के अगर मैं बात करते हैं housing all hardware software storage and processing in one site location is called देखिए यहां पर housing की बात हुई है hardware है software है storage है process करने की बात है one site location is called time sharing distributed centralized processing या फिर आपके पास computerized ठीक है या फिर host computer आइवन बात करता है पहले इसका मेनिक सब्सक्राइब जैसे एक घर है जो कि fully computerized है उसकी बात करी जा रही है तो वहां पर आपने देखा होगा कि centralized system होते हैं बोलते ना यहां पर इस घर में centralized यहां पर कर रहा है तो यहां पर साफ तर पर आएगा अंसर और centralized processing आप लोग यहां पर क्या करेंगे centralized processing system यहां पर यूज करते हैं ठीक है तो hopefully यहां तक आपको सभी को clear हुआ होगा तो जुड़ने के लिए धन्यबाद थैंक्यू करेम हो तर जा वां हू है तोत्र शया ब्लाद में यहां पर दो यहां यहाँ लिगे टज गां में Catholics प्सकी में यहां डेख स्तरा करेंफित्वार्ड़utiveर हां यहां वाल-टर में टbajं़ड़ने क्यावाज Sunday